नमस्कार, मैं डॉक्टर विपिन Bansal, Vastu consultant. हमेशा की तरह आज फिर एक नए विषय पर चर्चा करते हैं। आज का जो विषय है वो है factory. आपकी अपनी factory है या आप नया सेटअप लगाने जा रहे हैं तो उसमें आपको कुछ विशेष बातों का जरूर ध्यान रखना चाहिए। आप अपनी नई factory लगाने जा रहे हैं या आपकी अपनी factory लगी हुई है, मैं आपको एक factory के सेटअप के बारे में बता रहा हूँ। इस factory के अंदर जो कि नॉर्थ फेसिंग भी है, ईस्ट फेसिंग भी है और साउथ फेसिंग भी है, इस factory को तीन साइड से रोड लगती है। इनके अपने मेन गेट नॉर्थ में, ईस्ट में और साउथ में, तीनों दिशाओं में मेन गेट बने हुए हैं और बनी building पूरी की पूरी वेस्ट के भाग में वेस्ट की दीवार के साथ बनी हुई है, जिसके अंदर कंप्लीट इनकी अपनी मशीनरी है, पूरा वर्किंग हॉल है। ऑफिस ब्लॉक इन्होंने साउथ वेस्ट के भाग में बनाया हुआ है। साउथ के भाग में इन्होंने डीजी लगाया हुआ है, बॉयलर मशीन लगाई हुई है। इन लोगों का सेटअप जब तक ऐसा था तब तक इनकी factory बहुत ही बढ़िया चल रही थी। जैसे factory बहुत बढ़िया चली, रिक्वायरमेंट भी प्लस हो जाती है, building भी बनानी पड़ती है और कुछ ना कुछ नए चेंजेस भी करने पड़ते हैं। इनके यहाँ ETP प्लांट लगाने की रिक्वायरमेंट पड़ी और building भी इन्हें बनानी पड़ी, क्योंकि वर्किंग बहुत ज़्यादा थी और जब वर्किंग ज़्यादा होती है और स्पेस खुला होता है तो आदमी यही चाहता है कि अपने portion में building को बना लिया जाए। ऐसे में इन्होंने जब अपने साउथ SOUTH-EAST के भाग में ETP प्लांट लगाया और East NORTH-EAST के भाग में ईस्ट की दीवार के साथ एक building बनाई। जब भी किसी भी factory के SOUTH-EAST के भाग में ETP प्लांट बना दिया जाता है या सबमर्सिबल लगा दिया जाता है या पानी के अंडरग्राउंड टैंक बना दिए जाते हैं, तो वहाँ पर पैसे आने के साधन कम होते चले जाते हैं। जब भी ईस्ट के भाग में ईस्ट सेंटर से NORTH-EAST की ओर building बना दी जाती है और building का फर्श का लेवल और छत का लेवल जितना ऊंचा करते हैं उसी के हिसाब से ऑर्डर मिलने कम होते चले जाते हैं। इसलिए आप लोगों को भी ध्यान रखना है, यदि आप अपनी नई factory लगाने जा रहे हैं या आपकी अपनी factory लगी हुई है, कहीं आपने इस तरह की गलती अपने यहाँ तो नहीं की हुई।
यदि आपको लगता है कि आपके यहाँ इस तरह की गलती हुई है, आपने SOUTH-EAST के भाग में ETP प्लांट लगाया है या पानी का अंडरग्राउंड टैंक बनाया है या सबमर्सिबल लगाया है, तो आपके यहाँ धीरे-धीरे पैसे आने के साधन कम होते चले जाएंगे। यदि आपके यहाँ NORTH-EAST के भाग में, East NORTH-EAST के भाग में building बन जाती है तो आपकी जो परचेजिंग है वो महंगी होती चली जाती है और जो आपकी क्वालिटी है उस क्वालिटी में भी गिरावट आती चली जाती है। जब भी East NORTH-EAST के भाग में building बन जाती है, ऊंचे platform पे building बन जाती है, जो मशीनरी है उस मशीनरी से जितनी भी आपके यहाँ मशीनरी लगी हुई है उन मशीनरी से जो माल निकलता है वो भी कम निकलता है, क्वालिटी भी अच्छी नहीं निकलती। जो आपका स्टाफ है वो स्टाफ भी साथ देना छोड़ देता है। आपके अपने जो डिसीजन है वो भी ज़्यादा अच्छे नहीं रहते। जिनके पास से आपका माल आता है, जिनके पास आपका माल जाता है, वो लोग भी धीरे-धीरे करके आपका साथ छोड़ देते हैं। अगर आपके यहाँ East NORTH-EAST के भाग में building बनी हुई है तो अगर आप सक्षम है building को हटाने के लिए तो मैं ये कहूँगा कि आप इस building को यहाँ से हटाकर अपनी factory के साउथ के भाग में building को ले जाएं। यदि आपको लगता है कि आप building को हटाने में सक्षम नहीं है तो मैं आपको एक बात ज़रूर कहूँगा, जो आपने इस building के अंदर मशीनरी लगाई हुई है उन मशीनरीज को, हैवी मशीनों को यहाँ से हटाकर अपनी factory के साउथ के भाग में, साउथ वेस्ट के भाग में, वेस्ट के भाग में लेकर जाएं। और इसी के साथ जो ये portion है, जो building बनी हुई है, इस building में जितने भी खिड़की और दरवाजे हैं, अगर आपको अपने प्रोडक्ट के लिए कोई परेशानी नहीं है तो इनकी खिड़की और दरवाज़ों को जितना ज़्यादा खोलेंगे उतना ही आपको रिलीफ मिलेगा। इसी के साथ आप एक काम और कर सकते हैं, जो आपकी अपनी ये building है, इस building में हल्का हरे रंग का पेंट कराते हैं तो भी इससे आपको रिलीफ ज़रूर मिल जाएगा। मेरा अपना अनुभव ये कहता है कि आप अपनी इस building पर हल्का हरा रंग कराएंगे तो आपको रिलीफ ज़रूर मिलेगा। यदि आप परेशान हैं तो मैं कहूँगा कि आप एक बार हल्का हरा रंग ज़रूर कराएं। यदि आपके यहाँ SOUTH-EAST के भाग में ETP प्लांट है या पानी का टैंक है या बोरिंग है तो आप उसको यहाँ से बंद करके अपने building के ईस्ट सेंटर से NORTH-EAST की ओर और नॉर्थ सेंटर से NORTH-EAST की ओर यहाँ पर लेकर आए। आप यदि ऐसा करते हैं तो मेरा अपना अनुभव ये कहता है कि आपको बहुत अच्छे रिजल्ट ज़रूर मिल जाएंगे। इसी के साथ अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।